वजीर आजम इमरान खान ने वजीर कानून खैब पक्तूंखा सुल्तान मुहम्मद को ओहदे से हटाने का हुक्म दे दिया तफसीलत के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान के मुवाविन खुसूसी शहबास गिल ने बताया कि वजीर आजम इमरान खान ने खैब पक्तूंखवा के वजीर कानून से अस्तीफा लेने का फैसला करते हुए वजीर आला महमूर खान को अहकामात जारी कर दिये समाजी राबतों की वेबसाइट ट्विटर पर जारी किये गए अपने एक बयान में उन्होंने कहा कि 2018 हे में सैनेट इंतिखाबाद के दोरान अराकी ने असेंबली की जानिब से पैसे लिए जाने की वीडियोस सामने आने के मुवामले की तफसीली इंक्वाइरी करके रिपोर्ट पेश की जाएगी दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत की जानिप से सैनेट इंतिखाबाद 2018 में अराकी ने असेम्बली के वोट बेचने की वीडियोस बतौर शवाहिद सुप्रीम कोट ले जाने पर गौर शुरू कर दिया वीडियोस को सुप्रीम कोट में जेरे समाट ओपन बैलोटिंग केस में बतौर शवाहिद पेश किया जा सकता है जिसके लिए वजीर आजम इमरान खान की जेरे सदारत वफाकी काबीना के इजलास के दोरान सैनेट के इलेक्शन से मुतालिक गुफ्त कु हुई बताया गया है कि सैनेट इंतिकाबात 2018 हे में अराकीन की जानिब से वोट बेचने की वीडियोस को बतौर शवाहिद सुप्रीन कोट ले जाने पर गौर किया गया इस सिमन में हुकूमत की जानिब से कानूनी माहिरीन से मुशावरत की भी जाएगी यहां वाज़ रहे कि सैनेट इंतिकाबात में अरकान असेम्बली को खरीदने से मुतलिक तहल का खेज इनकिशाफात सामने आ गए हैं जिनके मताबक साल 2018 सैनेट इंतिकाबात में पीटी आई अरकान को बुला कर नोटों के अमबार लगा कर खरीदा गया तफसीलात के मताबिक हुकूमत ने सैनेट इंतिकाबात 2021 ओपन बैलिट से कराने की तजवीज दी जिसकी अप पोजीशन ने मुखालिफ्ट की ताहम सैनेट इंतिकाबात में मंदी कैसे लगती है इस हवाले से 2018 की वीडियो भी सामने आई है साल 2018 में PTI के 10 अरकान असेम्बली को खरीदने से मुतालिक भी वीडियो सामने आई है 2018 सैनेट इंतिकाबात में PTI अरकान को नोटों के अमबार लगा कर खरीदा गया वीडियो में अराकी ने असेम्बली को नोट गिंते और बैग में डालते देखा जा सकता है ये खरीद ओफरोक्ट 20 फरवरी 2018 एसे 2 मार्च के दौरान की गई ताहम बादजाँ PTI ने तहकीकात के बाद वोट बेचने वाले 20 अरकान को पार्टी से निकाल दिया था